जै माइंद्राक्षी जै अम्बे आईए इस विशे संक में हम बात करते हैं कुम्ब राशी के जातक अपरेल के महीनी में क्या विशे सुपाय करें तो बात करते हैं कुम्ब राशी की आपकी राशी बहुत विशाल राशी है बहुत विशाल हर्दे के हैं आप गंभीर चिंतन आपके मन में रहता है और किसी भी चीज़ को आप बहुत गंभीरता से बहुत गहराई से सोचने वाले व्यक्ति है लेकिन आप कितने गहरे हैं आप कितने पॉजिटिव हैं ये चीज हर व्यक्ति की समझ में नहीं आती है दोका मिलने की संभावना किसी के लिए बहुत कुछ कर देना और उसके उससे कुछ भी आपको सही हो प्राप्त नहोना ये कई बार जीवन में ऐसा आपके साथ होता है और इसी के साथ साथ संगर सील जीवन तो आप लोगों का रहता ही रहता है कितना ही पैसा कमा लें कितना ही नाम कमा लें लेकिन जीवन से संगर बहुत कम लोगों के जा पाता है खेर और इस महीने ये महीना जो अपरेल का है ये बहुत खास महीना है क्यों एक तो हम अपने हिंदी वर्ष में प्रवेस कर रहे हैं सम्वंथ 2089 में और दो अपरेल से प्रथम नवरात्र है और वर्ष का प्रथम दे रहे हैं बहुत बड़ी खुशी की बात है और एक चीज और बताए जब कोई सम्वंथ बदलता है हर वर्ष एक साल के बाद तो हमारे वर्ष के राजा और मंतरी होते हैं तो इस वार जो राजा है इस साल के वो शनी ही है आपकी राज़ी के स्वामी है शनी है यह बहुत प्रसंता की बात है और मंतरी जो है वो ब्रस्पती है इसलिए नया साल चड़ रहा है उपाए बहुत जरूरी है आपकी इस साल के राजा शनी हैं तो उपाई बहुत जरूरी है और अप्रेल के महीने में एक विसेश बात हो रहे हैं कि करीब करीब समस्त ग्रह राशी बदल रहे हैं तो बहुत बड़ा परिवर्तन है बहुत बड़ा मोड है और किन किन चीजों से हम आप सब गुजरे हैं ये बताने की वश्रक्ता नहीं है इसलिए आराम से सांती से अपने घर में बैठकर ही कुछ उपाई कर लिए जाएं ताकि इश्वर की करपा बनी रहे और जीवन सुख सांती के साथ गुजर जाएं तो आईए इस महीने ग्रहों को क्या परिवर्तन है एक नजर वो भी देख लें सूरिय हनगे चोदा अप्रेल से मेश रासी में चले जाएंगे मंगल साथ अप्रेल से कुंब राति आईगे मंगल शनी इखटे होंगे अंत में जाकर के थोड़ा सा साबधानी बरतनी की आवश्रक्ता है बुद्ध 8 अपरेल से मेस में करीब 24 अपरेल तक बहुत कम समय के लिए रहेंगे ब्रसपती 13 अपरेल से मीन रासी में चले जाएंगे शुक्र आपकी रासी कुम्ब में अभी चल रहे हैं लेकिन 27 अपरेल से अपनी उच्छ रासी मीन में चले जाएंगे शनी जो हैं अभी अपनी रासी मकर रासी में चल रहे हैं लेकिन इस महीने के अंत में करीब 39 अपरेल के आसपास से कुम्ब रासी में आजाएंगे आपकी रासी में जाएंगे राहू 12 अप्रेल से मेस में और केतु 12 अप्रेल से तुला देखो क्या सही होग है सारे ग्रेचेंज हो रहे हैं अब हम करते हैं उपाई की बार उपाई के रूप में सबसे पहले तो ध्यार नखें कि कुछ तारीके हर महीने की ऐसी होती है जिन में थोड़ा साब धाने के आवश्र रखता होती है वो तारीके सुन ले पाँच अप्रेल, छे अप्रेल, पंदरा अप्रेल, सोला, टुन्टी थिरी और टुन्टी फॉर इन तारीकों में ध्यान रखें थोड़ा सा बिना मतलब किसी से जिरह बहस ना करें यह साल आपको कहीं ने कहीं, साल तो हम नहीं कह सकते लेकिन अप्रेल महीने के हम बात कर लेते हैं कहीं ने कहीं प्रॉपर्टी से, भूमी से कुछ आपको लाब मिल सकता है लेकिन काले छेतर में कुछ बादा हैं आपको प्राप्त होंगी पेट में और नेत्रों में कुछ समस्या आ सकती है और अपने परावारिक रूप में परावारिक जो हमारा घर के सभी सरस्टी हैं उन में कहीं ने कहीं आपको अच्छी संतोस की इस्तिती दिखाई देगी और किसी विशेश व्यक्ति से इस महीने सहयोग मिलने का भी चांस है लेकिन चेस्ट इंफेक्शन ना हो कफ ना बने थोड़ा सा आप लो साबधानी बरते हैं अब देखो हमें उपाय क्या करने चाहिए पहली बात तो दो अप्रेल का प्रथम वर्ष का प्रथम दिन है और प्रथम नवरात्र है यदि आप पूजा पाठ में बिलीव करते हैं भगवती को मानते हैं तो जीवन में यह समझे लिजेगा बहुत सारे उपाय करने के आवश्यक्ता ही नहीं है जग जन्नी है हमारे रिश्यों की सोच बहुत बड़ी रही है उन्होंने देखो ना अपने नवर्ष को कैसे मनाया है और कैसे हम से सबसे मनवाया है कि बेटा सा का प्रथम दिन आये जग जन्नी की सेवा करना जग जन्नी की साधना करना तो भगवती की साधना हम कैसे करेंगे गहटी सापना कैसे करेंगे कौन सा पार्ट दुर्गाश्प्षती का कैसी किया जाता है यह सारी चीज़े हमने नवरात्र विश्यों सांग में बताई है उसे का प्रथम दिन भी सनिवार है और प्रथम नवरात्र सनिवार का है कितने सारे संयोग में लिखा रहे हैं तो आप अलर्ट हो जाना आपकी रासी से संबंदित कोई और भी आपके घर में हो मित्रवंडल में हो उनसे भी उपाय बोलने की राइदेना एक उपाय बता रहूं बरगत के पत्तो पर सिरी राम सिरी राम लिखें तीन या पांच या ग्यारह पत्तों पर लड्डू उनसे पीपल का या बरगत का पत्ता प्रियाश करें हम सनिवार में ने तोड़ने और उसे अपने कहीं भी फ्री जादी में रख सकते हैं अगले दिन उस पत्ते पे सुबा सुबा या किसी भी समय प्रेम से सीरी नाम लिखें, माला सी बना लें और शनिवार की शाम को हनमान जी के गले में वो माला पहना करके धूर दी परफण करें फल फूल चणाएं, बहुत अच्छी करपा आपके उपर वरसेगी शनिवार के दिन दिन में किसी भी समय दो मिनट पाँच मिनट का वक्त निकाल करके एक माला, तीन माला या पाँच मिनट ओम शम सनिच्चलाए नमा ओम शम सनिच्चलाए नमा इस बिजात्मक मंत्र का जाप करना बहुत अच्छा लाब मिलेगा। लगडी की खड़ाओं या रवड की चपल किसी भी धर्म छेत्र में जाकर किदान करना दो या तीन सनिवार बहुत अच्छा लाब मिलेगा। दर्शत करत जो शनी स्तोत्र है नीलाई शीत कंटर निवाय चाहे का लगनी रुपा है करतांता ही चाहब वई नमाई। बहुत ही अच्छा इस्तोत्र है भगवान दर्शत के द्वारा रचित है और उन्होंने इसी सोत्र को पढ़ा था शनी देव से उनसे प्रसंद हो गए तो कहने का भाव के ये स्तोत्र आप कम से कम तीन सनिवार या चार सनिवार अप्रैल के महीने में जरूर पढ़िएगा बहुत अच्छे लाब की प्राप्ति होगी उपाय कोन-कोन कर सकता है जिनकी रासी कुम्ब है जिनका लगन कुम्ब है या जिनको पुकारते नाम से जिनकी रासी कुम्ब बनती है वो सब उपाय करने बिलकुल रणने के आवश्रकता नहीं है आप चिंता मत करना कल क्या हो छोड़ दीजिये, आज को सुधार लीजिये, कल अपने आप सुधर जाएगा। बहुत अच्छे इस सिलाब की आपको प्राप्ती होगी, शनी देव की प्रपा की प्राप्ती होगी, चीटियों को शक्कर और काले तिल में थोड़ा भुना आटा मिला करके शक्कर मिला लें उसमें, थोड़ा घी डालें, काला तिल मिला लें, काली सरसो मिला लें, और चीटि प्रसंद रहते हैं जो आपको बहुत अच्छा लाब मिलेगा भगवान भहरव की साधना हमने बताई थी तो जो भगवान भहरव की साधना शनिवार को करता है उससे सनिदे प्रसंद रहते हैं जो अनमान जी की साधना करता है उससे सनिदे प्रसंद रहते हैं रवण का जूता चपल अपनी इच्छा से दो तिन सनिवार किसी गरीब को बहना दीजिए दर्म छेत्र में भी दे दीजिए किसी गरीब को भी बहना दीजिए इससे आपको ब किसे सनुष्ठान बताया था इस बार नवरात्रों के लिए तो उससे भी आप जूड़ना चाहें तो जूड़िए बहुत अच्छा लाब मिलेगा 25 मारसन 2022 का मारकार करम देख लीजिए आपको सुमझ में आ जाएगा जिन्होंने अब तक ना देखा हूँ 114 मुखी रुदराक्ष पहना, 9 मुखी के 9 रुदराक्ष पहना, शिप परिवार रुदराक्ष पहनना भी आप लोगों के लिए बहुत सुरेश्ट रहता, अंबी का यंत्र हुआ, भaiवान सुरीगणपती का यंत्र हुआ और इसी के साथ साथ स्री अंत्र की साथना आपके लिए स्रेश रसत दभलदाई रहती है हमने मेश रासी से लेकर के मीन रासी के सभी उपाएं बताएं है हो सकता है आपके परिवार में दोस्तों में किसी की कोई और रासी हो तो वो भी अपनी रासी सुनकर करके अपने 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 उपाई करने तो बहुत अच्छा लाब मिलेगा उमीद करता हूँ यह अप्रेल का महीना बहुत खास है, नया साल है आपके लिए बहुत बहुत खोशियां लेकर के आए ऐसी जगदंबा से प्रातना करता हूँ इसलिए आप लोग थोड़ा ज़्यादा जितना आप से बन सके साधना उपासना उपायों से अपरेल के महीने में जरूर जुड़े रहना तो बस मैं तो यही शुपकामना दे सकता हूँ कि यह जो नया समवस्तर प्रारंब हुआ है दो अपरेल से हो जाएगा आप सबको ढहरो सारी खोशियां इसमें प्राप्त हों आप सबकी समस्त मनो कामनाएं पूर्ण हों आप स्वस्त रहें सुखी रहें इन्हीं शुपकामनाओं के साथ हम अपनी वानी को गराम देते हैं जय जय अम्बे मैं मन्ची कभी हूँ बैसिकली मुझे बहुत दिनस इस बात की तलास थी कि मैं कभी कोई गलती करूँ तो कोई ऐसा व्यक्ति मेरे उपर हो जो उसको बचाए क्योंकि गलतीया थो होती है और आज के कारिक्रम से मैं दावे से कह सकता हूँ कि मेरी वो तलाश आज पूरी हो गई बस इससे ज़्यादा मनी कुछ करूँ किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्त रेखा एवं वास्तु विशेशग्य प्रोफेसर धर्मेंद्रु शर्माजी से नोट शिवर में भाग लेने है तू एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुभा दस वजे से शाम छे बजे तक हमारे विभिन ज्यान बर्धक कारिक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सके हमारा कारिक्रम सबसे पहले और अधिक जानकारी के लिए फेस्बुक पेश को लाइक करना न भूलें